हेलो दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का अपने YouTube channel technical Pravachan में। दोस्तों यहां पे बहुत ही बड़ी अपडेट आ चुकी है BRO से। जैसा कि आप देख सकते हैं व्हीकल मैकेनिक का यहां पे फाइनल रिजल्ट आ चुका है। और फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं कि लगभग लगभग दोस्तों डेढ़ गुना से ऊपर लड़कों को बुलाया गया था मेडिकल के लिए। अब यहाँ पे फ्रेंड्स आपको मैं बता दूं कि फाइनल जितनी दो सौ तिरानवे पोस्टें थी टोटल, तो यहाँ पे दो सौ तिरानवे लड़कों को फाइनल जो है शॉर्ट लिस्ट करके जो है कि मेडिकल के लिए बुलाया गया है। सारा कुछ डिटेल्स हम लोग देखेंगे इस वीडियो में। तो फ्रेंड्स जैसा कि मैं आप लोगों को बता दूं कि व्हीकल मैकेनिक का एग्ज़ाम जो है कि बारह जून को हुआ था और बाईस अगस्त से इनके इनको जो है कि प्रैक्टिकल के लिए बुलाया गया था। और फ्रेंड्स कई बैच में जो है कि कर कर के जो है कि प्रैक्टिकल के लिए बुलाया गया। सबसे अच्छी बात ये रही कि प्रैक्टिकल में जो स्किल टेस्ट हुआ फ्रेंड्स, वहाँ पर जो है कि कोई स्पेशल कोई एक पार्टिकुलर जॉब ना दे करके, हालांकि एन एम डी सी में ऐसा नहीं होता है, एन एम डी सी का स्किल टेस्ट होता है तो वहाँ पे पार्टिकुलर जॉब दिया जाता है। लेकिन फ्रेंड्स यहाँ पे मैं आपको बता दूँ कि पार्टिकुलर जॉब ना दे करके पार्टों के आइडेंटिफिकेशन से लेकर के और जो लुब्रिकेंट ऑयल थे उनके आइडेंटिफिकेशन में ही जो है कि कैंडिडेट्स को पास या फेल किया गया। और फ्रेंड्स मैक्सिमम जो है कि एक बैच में जो है कि एक या दो कैंडिडेट को जो है कि फेल कर दिया गया था स्किल टेस्ट में, बाकी जो है कि सभी लोगों को लगभग अप्रॉक्सीमेट जो है कि पास कर दिया गया था। बाकी वही कंडीशन फिजिकल टेस्ट का भी था। फिजिकल टेस्ट में जो दौड़ हुआ दस मिनट में सोलह सौ मीटर जो है कि कंपलसरी था, उसमें भी दोस्तों बहुत ही रेयर रेयर कैंडिडेट जो है कि बाहर हुए, ठीक है। तो उन सबको किनारे करते हुए हम लोग बात करेंगे जब प्रेजेंटली में जो है फाइनल रिजल्ट आ चुका है, उसमें दो सौ तिरानवे कैंडिडेट का नाम है। और मैं फ्रेंड्स बहुत खुशी हो रही है मुझे कि इसमें मेरे दो या तीन मित्रों का नाम दिख रहा है, तो वो जो है उनको बहुत बहुत बधाइयाँ और उनके साथ मेरी बहुत ज़्यादा सहानुभूति है। जो मेरे साथ के मित्र या जो और भी कैंडिडेट जो शामिल हुए स्किल टेस्ट में और फिजिकल में पास आउट भी हुए, लेकिन फाइनल मेरिट में उनका नाम नहीं आ पाया, उनके लिए मैं सिंपैथी व्यक्त करता हूं। और मैं उम्मीद रखता हूं कि वो B R O M S W driver engine static का जैसा कि चार सौ निन्यानवे पोस्टें जारी हो जारी हो चुकी हैं, तो फ्रेंड्स चार सौ निन्यानवे पोस्टों में आप लोगों से यही रिक्वेस्ट है कि फिर से आप लोग एक बार अच्छे से तैयारी करिए। आपके तैयारी में कहीं ना कहीं कोई खास चूक नहीं थी, बस थोड़ा बहुत नसीब का जो है कि फ़र्क पड़ गया, नहीं तो आपका भी सिलेक्शन पक्का होता है। तो आप दोस्तों जो है कि चार सौ निन्यानवे पोस्ट ड्राइवर इंजन स्टेटिक के लिए अच्छे से जम के अभी से तैयारी करिए। मैं उसके वीडियोज़ लेकर के आ रहा हूँ और नोट्स भी प्रिपेयर कर रहा हूँ। जैसे ही पूरे नोट्स कुछ नोट्स तैयार हो चुके हैं और जिन कैंडिडेट को चाहिए वो मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में रहता है ड्राइवर इंजन स्टेटिक के, तो उसमें फ्रेंड्स जाके मेरे को व्हाट्सअप करेंगे तो मैं वहाँ पे नोट्स आपको सेंड कर सकता हूँ, ठीक है फ्रेंड्स। तो चलिए हम लोग इसके वीडियो में देखेंगे, बार बार वीडियोस काफ़ी लंबा हो जाएगा, लंबी बातें करेंगे तो। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देख सकते हैं जैसा कि एडवर्टाइजमेंट नंबर फरवरी दो हज़ार इक्कीस दिखा रहा है, पोस्ट पोस्ट यहाँ पे व्हीकल मैकेनिक का दिखा रहा है और यहाँ पे टोटल वैकेंसी देख सकते हैं दो सौ तिरानवे है।
तो फ्रेंड्स अब मेडिकल के लिए कब बुलाया है यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग। मेडिकल को यहाँ पे देखिए दिख रहा है, पहला जो है physical efficiency test trade test जो है कि बाईस अगस्त से एक सितंबर तक चला था, यहाँ पे देख सकते हैं। बाकी फ्रेंड्स हम लोग बात करेंगे जो है कि सेकंड नंबर की, तो candidates qualified in P E T T T, ठीक है, ट्रेड टेस्ट जिसे बोलते हैं, based on written examination makes have provision selected further primary medical examination जो पीएमई है वो फ्रेंड्स आपका छह अक्टूबर दो हज़ार बाईस को है। तो ध्यान रखना कब है, तो यहाँ पे देख सकते हैं कि छह अक्टूबर दो हज़ार बाईस को सभी ये दो सौ तिरानवे कैंडिडेट जो थे उनका जो है कि यहाँ पे छः अक्टूबर से मेडिकल है। और फाइनल कट ऑफ दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं, जैसा कि फिजिकल के लिए बुलाया गया था तो एक कट ऑफ दिया गया था, तो यहाँ पे फाइनल कट ऑफ यहाँ पे जारी हो चुका है। अनरिजर्व का पचहत्तर परसेंट गया है और एस सी का सत्तर परसेंट गया है, एस टी का पैंसठ परसेंट गया है, ओ बी सी के सेवेंटी थ्री परसेंट गए हैं और यहाँ पे दोस्तों ई डब्ल्यू एस के सिक्सटी थ्री परसेंट गए हैं, ठीक है। तो यहाँ पे बात हो गया मेडिकल डेट की, कट ऑफ की। अब हम लोग यहाँ पे देखेंगे सारा कुछ आगे क्या है, ये ज़रूरी नोटिफिकेशन आपके लिए मैं पढ़ देता हूँ। चौथा नंबर क्या है, candidate have been sent call letter prime. तो यहाँ पे दोस्तों जो है कि जो पीएमई जिन कैंडिडेट का है उनको रजिस्टर्ड पोस्ट के द्वारा यहाँ पे देख सकते हैं उनको कॉल लेटर जाएगा पीएमई के लिए, ठीक है। It is requested to be touch with your local post office, तो आप अपने लोकल पोस्ट ऑफिस के टच में ज़रूर रहिएगा। In case of non receipt of call letter, यदि आपको कॉल लेटर नहीं प्राप्त होता है तो यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग, print out this notice may be taken authority to report to the test. तो फ्रेंड्स अगर आपको कॉल लेटर नहीं भी आता है तो घबराने की ज़रूरत नहीं है, आप लोग जो है कि बिल्कुल वहाँ पर रिक्वेस्ट रिपोर्ट करेंगे। ये वाला जो आपको मैं पीडीएफ नोट करा रहा हूँ, ये बीआरओ के ऑफिशियल वेबसाइट से B R O dot G O V dot in पे जा करके आप उसे डाउनलोड करके और इसमें आपका लिस्ट में नाम है तो आप लोग प्लीज़ वहाँ पे जाके इसको रिपोर्ट कर सकते हैं अपने डॉक्यूमेंट के साथ, ठीक है। बाकी पांचवा नोटिस देखेंगे, the primary medical examination P M E will be held GREF centre Pune. तो दोस्तों आप लोग जानते हैं जनरल रिजर्व इंजीनियरिंग फोर्स जो सेंटर है पुणे का, वहाँ पे छः अक्टूबर को आपको रिपोर्ट करना है आठ बजे सुबह में, ठीक है। बाकी छठवां पॉइंट हम लोग देखेंगे, provisional selected candidates are required to come along with the complete original documents, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट किया जाता है और आप जो है कि बिल्कुल लेकर के ही आएंगे। यहाँ पे एजुकेशनल, कास्ट, डोमिसाइल और सर्टिफिकेट के जो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट हैं वो बिल्कुल लेके आएंगे। बाकी उसके साथ मैं आपसे ये कहूँगा कि एक या दो सेट जो है कि आप टू कापी भी लेके जाइए तो ज़्यादा बेटर रहेगा। बाकी सातवां देखेंगे हम लोग, provisional selected candidate are required to the present due date in case of absence. तो यहाँ पे फ्रेंड्स जो डेट ड्यू है यानी कि छः अक्टूबर का है तो वहाँ पे प्रेजेंट होना ज़रूरी है। अगर आप नहीं प्रेजेंट होते हैं तो आपको जो है कि आपका कैंडिडेट फेल किया जा सकता है, आपके लिए जो है कि एब्सेंट माना जाएगा, ठीक है।
तो यहाँ पे फ्रेंड्स हम लोग देख लेंगे फटाफट यहाँ पे लिस्ट में किनका किनका नाम है। तो देख सकते हैं आप लोग, जैसा कि कट ऑफ मैंने ऊपर ही बताया था, तो यहाँ पे सीरियल नंबर देख सकते हैं, यहाँ पे कंट्रोल नंबर आपका जो एडमिट कार्ड पे आता है, नेम है, फादर्स नेम है, डेट ऑफ बर्थ है, सिलेक्टेड कैटेगरी है, बाकी डेट ऑफ रिपोर्टिंग है। तो डेट ऑफ रिपोर्टिंग टोटल छः अक्टूबर की है दोस्तों। और यहाँ पे देख सकते हैं जैसे पहला नंबर जो है कि कामडी शुभम मुकुंदा का नाम है, तो उनका दोस्तों जो है कि selection O B C you are में हुआ है, छः अक्टूबर को रिपोर्ट करना है। ऐसे ही दोस्तों और सिलेक्टेड कैंडिडेट जो मेरे खास मित्र हैं, मैं उनका यहाँ पे नाम अभी नहीं लेना चाहूँगा क्योंकि दोस्तों वो गोपनीय रखा जाएगा। बाकी दोस्तों जब सिलेक्टेड हो जाएगी, वर्दी पहन लेंगे, तो मैं आपको जो है कि खुद जो है कि वीडियो में आकर के उनका नाम बता सकता हूँ, ठीक है। तो फ्रेंड्स ऐसे ही है लिस्ट, यहाँ पे देख सकते हैं सारे कुछ। और फ्रेंड्स मैं आपको बता दूँ यहाँ पे वैसी भी लिस्ट जारी है जो कैंडिडेट किन कारणों की वजह से जो है कि उनका सिलेक्शन नहीं हो पाया। तो यहाँ पे फ्रेंड्स देख सकते हैं टोटल दो सौ तिरानवे पोस्ट है। लास्ट बंदे जो है कि बंद दीपक दयान देव हैं, ठीक है, इनका E W S ex service man में सिलेक्शन हुआ है, ठीक है। बाकी फ्रेंड्स हम लोग आगे देखते हैं आ, सारे फ्रेंड्स। और ये जो रिपोर्टिंग डेट है दोस्तों आपका पी एम ई का, वो अलग अलग डेट में है दोस्तों, देख सकते हैं आप लोग। तो छः अक्टूबर से स्टार्ट है, बाकी आठ अक्टूबर, दस अक्टूबर, ग्यारह अक्टूबर, बारह अक्टूबर, तेरह अक्टूबर। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देख सकते हैं आपको छः अक्टूबर से लेके और यहाँ पे टोटल आपको उन्नीस अक्टूबर तक है। तो जिस डेट में आपका नाम लिखा हो दोस्तों पी एम ई के लिए, प्लीज़ उस डेट में जाइएगा। मैंने छः अक्टूबर बोल दिया तो ऐसा नहीं है कि छः अक्टूबर को ही है, यहाँ पे फर्दर में दिख रहा है फ्रेंड्स, देख सकते हैं आप लोग। मैं आपको दिखा दूँ, जैसे दो सौ तिरानवे सीरियल नंबर का उन्नीस अक्टूबर को रिपोर्ट करना है पी एम ई के लिए, ठीक है। बाकी फ्रेंड्स हम लोग देखेंगे यहाँ पे सबसे बड़ी सूचना ये है कि the details of marks candidate not failing the provisional selected merit list as per vacancies available for the post. ये दोस्तों अभी बी आर ओ नया किया है, जो कैंडिडेट्स किसी खास वजह से जो है कि नहीं हो पाए उनके दोस्तों यहाँ पे जो है कि नंबर दिखाए गए हैं। यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों बादल स्वैन लिखे हैं, इनके टोटल छियासी मार्क्स हैं, लेकिन ये दोस्तों पी टी में एब्सेंट रहे। तो मैं फ्रेंड्स आपको बता दूं ये जो एब्सेंट कैंडिडेट हैं और जिनके थोड़े अच्छे मार्क्स हैं, ये फ्रेंड्स इनका सिलेक्शन कहीं ना कहीं हुआ रहता है और ये लोग जो है कि ऑप्शन के लिए डाल देते हैं। तो इन कैंडिडेट्स के वजह से भी जो है दोस्तों यहाँ पे थोड़ा सा सिलेक्शन नहीं हो पाया है कुछ कैंडिडेट का, ठीक है। तो ये सारी सूचनाएँ रहीं दोस्तों। अब दोस्तों मैं आपको बता दूं जो भी कुछ आगे नोटिफिकेशन मिलता है मैं आपको बिल्कुल अपडेट करूंगा। उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। Thank you.